तो चलिए यहाँ पे हम बात करते हैं आज थ्री डी एस मैक्स में व्यू पोर्ट के नेविगेशन के बारे में, ठीक है, कि नेविगेशन कैसे कैसे कर सकते हैं व्यू पोर्ट में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पे हमारे पास four type of view port है, चार प्रकार के। हम सबसे पहले यहाँ पे यूज करेंगे व्यू पोर्ट में नेविगेशन। यहाँ पे हमारे काफ़ी सारे नेविगेशन पॉइंट है, जो नेविगेशन मेन्यू है वो उनको कैसे यूज करते हैं। जूम है, जूम इन है, और काफ़ी सारे जूम एक्सटेंडेड है, जूम ऑल, पेन, जो सारे टूल है वो कैसे यूज करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपके लिए कोई ऑब्जेक्ट ड्रॉ करता हूँ, सॉरी शेप ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। कोई शेप आप किसी प्रकार की शेप को ड्रॉ कर सकते हैं, एक या दो या तीन, कितनी भी आप शेप ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे मैं फर्स्ट यहाँ पे एक बॉक्स ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक जो बॉक्स है, मैं यहाँ पे एक बॉक्स ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, जूम इन जूम आउट कर सकते हैं आप। माउस का जो स्क्रॉल बटन है इसके थ्रू भी आप जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप और भी इससे ज़्यादा अगर आप इसको जूम इन जूम आउट करना चाहते हैं, चलिए मैं आपका थोड़ा व्यू आपको पहले बताता हूँ। इसका नेविगेशन पॉइंट में व्यू इसका चेंज करना है। अगर आप इसको बड़ा फुल स्क्रीन देखना चाहते हैं तो या तो आप अल्टर प्लस डब्ल्यू करके बड़ा कर सकते हैं, या फिर इसके जो कॉर्नर पे किए यहाँ पे है देखिए मैक्सिमाइज व्यू फॉर टगल, आप इसको टगल कर करके भी मैक्सिमाइज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से इसको आप देखिए, यहाँ पे ये बटन जो है आप इसको बड़ा या छोटा कर सकते हैं स्क्रीन को। यहाँ पे आप इसको अच्छी तरह से देख पाएंगे। तो इसको देखिए, सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास टूल है जूम, ये जो है जूम। अगर आपको जूम करना है तो देखिए जूम का एक ऑप्शन है हमारे पास। आप इसको बटन दबाइए, यहाँ पे जो लेफ्ट क्लिक दबाइए, यहाँ से आप इसको अगर नीचे की तरफ करेंगे तो जूम इन और जूम आउट, देखिए आप इसको जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ जूम जो टूल लेना है और हमारे जो शेप है उसके ऊपर जा करके लेफ्ट बटन दबाए रखना माउस का, और आप इसको जैसे जैसे आगे पीछे ऊपर नीचे करेंगे तो ये जूम इन और जूम आउट आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज आप जो माउस का स्क्रॉल बटन है इससे भी आप इसको जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, ठीक है। तुम्हारा थ्री डी बटन है। तो दोस्तों ये तो थी सिर्फ एक ऑब्जेक्ट की बात। अगर हमारे पास काफ़ी सारे ऑब्जेक्ट हैं उनके बाद उनके क्या करते हैं, पहले मैं इसको एक बार रिमूव कर देता हूँ। यहाँ से मैं एक दो हमारी जो काफ़ी सारी एक दो शेप एक्स्ट्रा लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से जैसे स्फेयर है, एक मैं स्फेयर लेता हूँ यहाँ से, ठीक है। एक मैं यहाँ से सिलेंडर लेता हूँ, देखिए यहाँ से, ठीक है, यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद चलिए अगर आप चाहे तो कुछ और भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
ये मैंने चार जो है शेप ड्रॉ की है। यहाँ पे मैं चाहता हूँ अगला जो हमारा टूल है जूम ऑल, सभी को जूम करना। जूम ऑल में देखिए, चलिए मैं आपको एक बार नेविगेशन पॉइंट पे वापस चलता हूँ। अगर आप चाहें तो जूम ऑल करके देखें, जूम ऑल यहाँ से करके देखिए, यहाँ पे ये देखिए सारे जो हमारे सारे के सारे व्यू पोर्ट है चारों, उनमें सभी में जूम करके दिखाएगा आपको, देखो ठीक है। यहाँ पे जो है जूम ऑल आपको करके दिखाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से आप इस जो नेविगेशन पॉइंट का यूज कर सकते हैं जूम ऑल का, ठीक है। अगर आपको जूम ऑल करके देखना है तो ये यूज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है दोस्तों हमारे पास यहाँ पे एक और ऑप्शन है जूम एक्सटेंट सेलेक्टेड, जो हमने सेलेक्ट कर रखा है, देखिए ये उसी के ऊपर ज़्यादा फोकस करेगा जो आपने सेलेक्ट कर रखा है। सेलेक्ट किए हुए जो ऑब्जेक्ट है आपका, ये सिर्फ उसी के ऊपर ज़्यादा फोकस करेगा, ना कि किसी दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर। ये सिर्फ जो हमारा सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट है उसी के ऊपर। देखिए हमने जैसे यहाँ पे कैटल को सेलेक्ट किया है, बाकी को नहीं कर रखा, तो ये सिर्फ इसी के ऊपर फोकस करता है, ठीक है। अगर आप जूम एक्सटेंड करेंगे, अगर आप इसको करते हैं एक्सटेंड और फिर यहाँ से करते हैं तो वो सिर्फ फोकस इसी के ऊपर करेगा, ठीक है। तो, तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं, जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। आगे आगे है हमारे पास यहाँ पे एक ऑप्शन है जूम एक्सटेंड ऑल सेलेक्टेड। अगर आपने सेलेक्ट करके सभी, देखिए सभी की सभी सेलेक्ट कीजिए, ठीक है, ये सबके ऊपर आप काम ये काम करेगा कम्प्लीटली, ठीक है। एक के ऊपर नहीं, कंप्लीट जो आपके ऑब्जेक्ट है सारे के सारे उनके ऊपर काम करेगा। आप कंट्रोल ऐसे सारे सबको सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे व्यू पोर्ट में दिखाएगा नहीं, सिर्फ जो हमारा पर्सपेक्टिव है सिर्फ उसी में दिखाएगा। अगर आपको ये सारे व्यू में देखने हैं तो देखिए अब जो मेरी आउट ऑफ फ्रेम अगर आपका ये होता है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, इसको यहाँ से जो हमारा है पेन टूल लेके इसको फ्रेम के अंदर लेके आ सकते हैं, ठीक है। अगर आप फिर से देखना चाहते हैं कि जूम ऑल, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं जूम ऑल, ये लेके आप यहाँ से, ठीक है दोस्तों। तो ये है हमारा नेविगेशन इन व्यू पोर्ट कि कैसे कैसे काम करता है। अगर आप चाहते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को रोटेट करना, देखिए किसी ऑब्जेक्ट को आप सेलेक्ट कीजिए, यानी शेप को सेलेक्ट कीजिए। मान लीजिए मैं इस शेप को सेलेक्ट करता हूँ यहाँ से, ठीक है, और मैं यहाँ से इसको रोटेट करना चाहता हूँ ऑर्बिट, ये क्या काम करेगा, ये देखिए आप इसको कंप्लीट जो है हमारी ड्राइंग है, जो शेप है सारी की सारी, हमारा जो व्यू पोर्ट है कंप्लीट, उसको रोटेट कर देगा, ठीक है। अगर आप यहाँ से इसको घुमाएंगे ऐसे, देखिए, ठीक है, अगर आप बाहर से घुमाएंगे तो देखिए ये इसको एक पॉइंट पे, ठीक है, रोटेट कर दिया। अगर आप इसको यहाँ से घुमाएंगे तो देखिए यहाँ से, ठीक है दोस्तों, इस तरीके से आप इसको चारों तरफ घुमा सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं। आपको बाहर निकलना है, इसके बटन दबाइए या फिर राइट क्लिक करिए, ठीक है। यहाँ से भी आप इसको रोटेट कर सकते हैं। दोबारा व्यू क्यूब है, व्यू क्यूब के थ्रू भी आप इसको रोटेट कर सकते हैं। तो चलिए जो हमारा अगला है वो देखते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा आज का ट्यूटोरियल जिसमें आज हमने किए हैं कि नेविगेशन पॉइंट्स को यूज कैसे करते हैं, जूम इन जूम आउट इनको कैसे यूज करते हैं, रोटेट टूल को कैसे यूज करते हैं। ठीक है, तो काफ़ी सारे टूल है जो कि इन चीज़ों की हमें बेहद आवश्यकता पड़ती है जब भी हम कोई नया काम करते हैं, तो काफ़ी सारी हमें इनकी ज़रूरत पड़ती है, हमें पता होना चाहिए इनको रोटेट कैसे करना है, मूव कैसे करना है। ठीक है, तो हम इनको यूज कर सकते हैं हर एक ऑब्जेक्ट को। ठीक है दोस्तों, ऑब्जेक्ट कहिए या आप शेप कहिए, आप दोनों चीज़ें कह सकते हैं। ठीक है, तो ये आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।